हेलो दोस्तों, मेरा नाम है यश। स्वागत है आपका मेरे चैनल the trailer में। आज की कहानी ऐसी हैरत अंगेज कार रॉबरीज के बारे में है जिसे मास्टरमाइंड चोर 15 सालों तक अंजाम देता रहा और POLICE उसे बस ढूंढती रह गई। ये कार्स इतनी चालाकी से चुराई गईं और इनकी पहचान को इतनी सफाई से मिटाया और बदला गया कि कनाडा का आरटीओ डिपार्टमेंट भी धोखा खा गया और इस पूरे ऑपरेशन में इस मास्टरमाइंड ने लगभग 10 मिलियन $ कमाए। एक वक्त में ये चोरियां इतनी ज़्यादा बढ़ गईं कि इसने कार कंपनीज और इंश्योरेंस कंपनीज की नींद उड़ाकर रख दी, जिसकी वजह से कार कंपनीज ने अपनी सभी कार्स के सिक्योरिटी मेजर्स बदल दिए और इंश्योरेंस कंपनीज को अपनी क्लेम पॉलिसीज़ बदलनी पड़ी। चूँकि इस पूरे ऑपरेशन में सिर्फ लग्जरी कार्स ही चुराई जाती थी, इसलिए कार कंपनीज ने अपनी हर कार में state of the art technology introduce की, जिसके तहत अब हर कार में कंप्यूटराइज चाबियां, एडवांस अलार्म सिस्टम और इंजन इमोबिलाइजर जैसी टेक्निक्स को इंस्टॉल किया गया। मगर इतनी सिक्योरिटी बढ़ाने के बावजूद भी कार कंपनीज और POLICE इस मास्टरमाइंड को चोरियां करने से नहीं रोक पाए और ये गाड़ियां पूरे कनाडा और अमेरिका के साथ साथ दूसरी कंट्रीज़ में भी बेची गईं। तो आखिर कौन था ये मास्टरमाइंड, कैसे इसने कनाडा की सबसे बड़ी कार robbery को अंजाम दिया और क्या ये कभी POLICE के हाथ लगा, ये जानकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। सन 1990 के दशक में अचानक कनाडा के शहर टोरंटो की सड़कों से महंगी और लग्जरी गाड़ियां गायब होनी शुरू हो जाती हैं। कार क्राइम यूनिट POLICE को जब इन चोरियों की खबर मिलना शुरू हुई तो उन्होंने अपना पूरा जोर लगा दिया इन चोरियों को पकड़ने में, मगर चूंकि ये चोरियां इतनी सफाई से की गई थी कि POLICE एक कार को भी ट्रेस नहीं कर पाई। इन चोरियों ने POLICE को कश्मकश में डाल दिया क्योंकि कई कार्स तो इनकी असली चाबियां लगाकर चुराई गई थीं और POLICE का मानना था कि लगभग हर साल 3 मिलियन $ की कार को चुराकर उन्हें बेचा जा रहा था। मगर ये सब कुछ कैसे हो रहा था ये पता लगाते लगाते POLICE को पूरे 15 साल निकल गए। इस चोरी के मास्टरमाइंड का नाम था बिल धालीवाल, जो एक इंडियन ओरिजिन का शख्स था और कनाडा के शहर टोरंटो का रहने वाला था। हालांकि बिल एक मंझा हुआ मैकेनिक था और अपना एक गराज चला रहा था, मगर इस गराज की आड़ में वो एक ऐसी गैंग चला रहा था जो कनाडा की सबसे बेहतरीन कार चोरियों को अंजाम दे रही थी। इस गराज की आड़ में वो लोग गाड़ियां चुराने से लेकर उनकी पूरी पहचान बदलने और फिर उन गाड़ियों को बेचने का काम कर रहे थे। हालांकि बिल ये गैराज अपनी बीवी के साथ चला रहा था, मगर बिल और उसकी बीवी का एक ही सपना था और वो ये था कि वो किसी भी कीमत पर जल्द से जल्द पैसा कमाना चाहते थे, फिर चाहे उन्हें इसके लिए गैर कानूनी काम ही क्यों न करना पड़े। चूँकि बिल 80 के दशक में एक इंश्योरेंस फ्रॉड की वजह से जेल की सज़ा भी काट चुका था और जेल से बाहर आते ही उसने फैसला कर लिया था कि अब वो बड़ी चोरियों का अंजाम देकर ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाएगा। इन चोरियों की शुरुआत तब हुई जब एक सुबह बिल एक कबाड़ खाने पहुंचता है। ये गाड़ियों का कबाड़ खाना था जहां लोग अपनी बेकार हो चुकी गाड़ियों को बेच जाते थे। कबाड़ खाने पहुंचने के बाद बिल की नज़र एक बिल्कुल पुरानी खटारा BMW car पर पड़ती है, जिसकी हालत एक्सीडेंट होने की वजह से बहुत ख़राब हो चुकी थी और वो किसी काम की नहीं थी। बिल उस कार को ख़रीद लेता है, मगर इसके पीछे उसका मकसद कार को ठीक करना नहीं था, बल्कि वो उस कार से एक ऐसी इन्फॉर्मेशन निकालना चाहता था जो उस कार से कई ज़्यादा कीमती थी।
बिल ने यह कबाड़ हुई कार इसलिए ख़रीदी थी क्योंकि वो इस कार के व्हीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर को हासिल करना चाहता था। ये VIN number एक यूनिक नंबर होता है जो किसी भी कार का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नंबर होता है। कार कंपनीज कार को मैन्युफैक्चर करते वक्त ये नंबर हर कार में डालती हैं जो हर एक कार का एक दूसरे से अलग होता है और इसी नंबर की वजह से चोरी हुई कार्स की शिनाख्त की जाती है। बिल ये बात बहुत अच्छी तरह जानता था कि किसी भी कार को जैसे ही क्रश करके डिस्पोज किया जाता है उसके व्हीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर को RTO के रिकॉर्ड से हटा दिया जाता है। मगर चूंकि बिल इस व्हीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर को एक हैरत अंगेज़ तरीके से एक नई ज़िंदगी देना चाहता था, इसीलिए वो इस कार को डिस्पोज होने से पहले ही ख़रीद लेता है। इस कार को ख़रीदने के बाद बिल ने सबसे पहले जो काम किया वो ये था कि उसने अपने साथ एक चोर को शामिल कर लिया। इस चोर का नाम था क्लाउड एलआरजी, जो ईस्टर्न कनाडा का एक मशहूर चोर था और अपने काम में बहुत ही माहिर था। एलआरजी में एक खासियत थी कि वो किसी भी कार के एडवांस सिक्योरिटी सिस्टम को हैक कर लेता था, जिसकी वजह से वो किसी भी कार को आसानी से चुरा लेता था। एलआरजी को अपने साथ शामिल करने के बाद बिल उससे एक बिल्कुल उसी मॉडल की BMW चुराने के लिए कहता है जैसी उसने उस कबाड़ खाने से खरीदी थी। 2 दिन बाद एलआरजी की नज़र बिल्कुल वैसी ही एक BMW पर पड़ती है और वो उसी वक्त फैसला कर लेता है कि वो इसी कार को चुराएगा। आधी रात होते ही एलआरजी उस कार के पास पहुंचता है और अपने बैग में से एक टूल निकालकर उस कार के लॉक में लगाता है। महज 2 मिनट के अंदर ही वो इस कार के लॉक को खोलने में कामयाब हो जाता है। कार के अंदर पहुंचने के बाद एलआरजी के सामने जो सबसे ज़रूरी काम था वो था इंजन इमोबिलाइजर को डिसेबल करना। ये इस चोरी का सबसे पेचीदा काम था, मगर एलआरजी ने इसका इंतज़ाम भी पहले ही कर रखा था। एलआरजी ने कुछ वक्त पहले एक कार डीलर के शोरूम से कुछ मास्टर कीज़ और एक डायग्नोस्टिक प्रोग्राम चुराया था। ये कार डायग्नोस्टिक प्रोग्राम था जिसका इस्तेमाल कार डीलर्स करते थे किसी भी कार के कंप्यूटर को रीप्रोग्राम करने के लिए। एलआरजी इसी कार डायग्नोस्टिक प्रोग्राम की मदद से इस कार के कंप्यूटर को रीप्रोग्राम करता है और उन मास्टर कीज़ का इस्तेमाल करके इंजन इमोबिलाइजर को डिसेबल कर देता है और इस कार को स्टार्ट कर देता है। कार स्टार्ट करने के बाद एलआरजी उस कार को लेकर निकल जाता है और अभी उसे कार को ड्राइव करते थोड़ी देर ही हुई थी कि तभी वो देखता है कि पुलिस पेट्रोल कार उसकी कार के पीछे चल रही है। ये देखते ही एलआरजी के हाथ पैर फूल जाते हैं, मगर वो खुद को शांत रखते हुए अपनी कार को एक टर्न पर मोड़ लेता है और कुछ ही देर में वो कार बिल के हैंडओवर कर चुका था। उधर बिल बेसब्री से इस बात का इंतज़ार कर रहा था कि चोरी की हुई कार उसके हाथ लगे और वो जल्द से जल्द उसकी पूरी पहचान बदल दे, और इसके लिए जो तरीका उसने अपनाया वो बेहद हैरत अंगेज़ और अनोखा था। बिल ने कबाड़ में जो कार खरीदी थी अब उसके इस्तेमाल का वक्त आ चुका था। बिल का प्लान था कि वो चोरी की हुई कार के आइडेंटिफिकेशन नंबर को मिटाकर उसमें उस कार के व्हीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर लिखेगा जो उसने कबाड़ में ख़रीदी थी, ताकि वो एक यूज्ड कार लगे ना कि चोरी की हुई। अपने इस प्लान को अंजाम देने के लिए बिल सबसे पहले चोरी की हुई कार के सभी आइडेंटिफिकेशन नंबर को मिटाना शुरू करता है। सबसे पहले वो सामने से दिखने वाले VIN numbers जो विंडशील्ड पर और ड्राइवर विंडो के पास जो स्टिकर के ऊपर थे उन्हें हटाता है। मगर बिल ये बात बहुत अच्छी तरह जानता था कि हर कार में छुपे हुए VIN numbers भी होते हैं जिनका इस्तेमाल car robbery इन्वेस्टिगेशन में किया जाता है। इसीलिए उसके लिए बहुत ज़रूरी था कि वो सभी VIN numbers को ढूंढकर मिटाए और उसने बिल्कुल ऐसा किया भी। बिल ने घंटों उस कार को अंदर से बाहर तक चेक किया और एक एक VIN number को ढूंढकर उसे मिटा दिया।
VIN number मिटाने के बाद बिल उस कार के लिए नकली VIN stickers बनवाता है। ये नकली VIN sticker उसने एक शख्स से बनवाए थे जो नकली सर्टिफिकेट बनाता था, और ये नकली VIN sticker देखने में इतने असली थे कि इन्हें पहचानना मुश्किल था। इन VIN sticker पर उन कार के नंबर्स होते जो अब इस्तेमाल में नहीं थी और जिन्हें बिल कबाड़ से खरीद लाता था। स्टिकर का इंतजाम करने के बाद बिल ने उस कार के लिए नंबर प्लेट्स बनवाई जिसमें स्क्रू भी मैचिंग के लगे थे। मगर इतनी तैयारी करने के बाद भी बिल अब भी पूरी तरह सेटिस्फाई नहीं था, क्योंकि वो ये बात बहुत अच्छी तरह जानता था कि कुछ गाड़ियों के VIN number उसके कंप्यूटर में भी होते हैं, जिसकी वजह से वो कार कंप्यूटर से लिंक होती थी। और इससे निपटने के लिए बिल ने उस डायग्नोस्टिक प्रोग्राम का इस्तेमाल किया जो LRG ने चुराया था और कार्स के कंप्यूटर को रीप्रोग्राम कर दिया। बिल हर डिटेल पर बहुत बारीकी से ध्यान दे रहा था। वो सबसे ज़्यादा ध्यान इस बात पर दे रहा था कि चोरी की हुई गाड़ी को इस तरह बदला जाए कि उसे खुद कार ओनर या कार कंपनी भी ना पहचान पाए, और इसीलिए उसने कार के कलर से लेकर उसके VIN number, number plate और छोटी से छोटी चीज़ को बदल दिया। चोरी की हुई गाड़ियों पर इस तरह काम किया गया कि अब उनमें और असली गाड़ी में फ़र्क करना मुश्किल था। मगर अब भी बिल के सामने एक आखिरी और सबसे ज़रूरी काम बाकी था, और वो था इन गाड़ियों को मोटर व्हीकल डिपार्टमेंट में रजिस्टर कराना। हालांकि बिल ने इन गाड़ियों के VIN numbers तो चेंज कर दिए थे, मगर उसके पास इन गाड़ियों के कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं थे, और तब बिल एक बहुत ही शातिर चाल चलता है। बिल इन VIN numbers पर इन गाड़ियों की फेक डॉक्यूमेंट हिस्ट्री बनाता है, जिसमें नकली सेल इनवॉइसेस और नकली इंस्पेक्शन फॉर्म शामिल थे। बिल इन गाड़ियों के VIN number change कर चुका था, गाड़ी के नंबर प्लेट और उसका कलर बदल चुका था, और साथ ही साथ इन VIN numbers पर गाड़ियों के डॉक्यूमेंट्स भी तैयार कर चुका था, जिसकी वजह से उसकी गाड़ियां बहुत आसानी से मोटर व्हीकल डिपार्टमेंट में रजिस्टर हो गईं। अब बिल बिना किसी डर के ये गाड़ियां लोगों को बेचने लगा, क्योंकि ये गाड़ियां पूरी तरह लीगल हो चुकी थी और मोटर व्हीकल डिपार्टमेंट में रजिस्टर होने की वजह से इनकी पहचान भी पूरी तरह बदल गई थी, जिसकी वजह से इन गाड़ियों को अब कोई पकड़ नहीं सकता था। इस पूरे ऑपरेशन में बिल को एक कार को तैयार करने का जो खर्चा आ रहा था वो था $8,000, जिसमें से $5,000 वो LRG को दे रहा था कार चुराने के, $2,500 वो अनयूज कार के VIN number लेने के लिए खर्च करता और $500 देकर ये VIN number car और कार के कंप्यूटर में इंस्टॉल कर लेता। अब बिल इन चोरियों की गाड़ियों की पहचान बदलकर इन्हें मार्केट प्राइस से महज कुछ कम दाम में बेच देता। मिसाल के तौर पर एक मर्सिडीज़ जिसकी शोरूम कीमत थी $80,000, वो अपनी चोरी की हुई मर्सिडीज़ को $70,000 में बेच देता और इस तरह वो अपनी लागत से 10 गुना ज़्यादा दाम में एक कार को बेच रहा था। कार को महज कुछ कम दाम में बेचने के दो फायदे हुए। पहला ये कि किसी को ये शक नहीं हुआ कि यह कार चोरी की है। दूसरा ये कि ये सभी कार्स फटाफट बिक गईं। जैसे ही किसी को पता चलता कि अच्छी कंडीशन की कार मार्केट प्राइस से $10,000 कम में मिल रही है, वो उसे फ़ौरन खरीद लेता। बिल हर कार डील में अंधाधुंध पैसे कमा रहा था और इन कार को इस तरह बदला गया कि खरीदते वक्त कस्टमर भी जब इन्हें चेक करते तो उन्हें कोई शक नहीं होता और ना ही कोई उस कार में कोई कमी निकाल पाता।
चूँकि बिल हर कार पर 50 से 70 हज़ार डॉलर के बीच कमा रहा था, इसीलिए पैसों का नशा अब उसके सर चढ़कर बोलने लगा। अब उसे पैसे कमाने की ऐसी लत लगी कि वो LRG को बाकायदा गाड़ियों की लिस्ट बनाकर देने लगा और साथ ही साथ ये भी कहता कि उसे एक हफ्ते में इतनी गाड़ियाँ चाहिए ही चाहिए हैं। इसी दौरान बिल को एक परेशानी का सामना करना पड़ता है और वो ये थी कि जिस कबाड़ खाने से वो VIN numbers के लिए कार खरीदता था वहाँ अब इतनी गाड़ियाँ नहीं मिल पा रही थी जिससे वो अपने पास आ रही गाड़ियों की डिमांड को पूरा कर सके। और तब उसके दिमाग में एक आइडिया आता है जिसकी वजह से उसकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई और उसका काम भी हल्का और आसान हो गया। बिल अपने एक दोस्त को कांटेक्ट करता है जो कैलिफोर्निया के एक कार पार्किंग में काम करता था और उससे कहता है कि उसे कुछ स्पेसिफिक कार मॉडल के VIN number चाहिए हैं जिसके बदले वो उसे अच्छे पैसे देगा। बिल ये बात बहुत अच्छी तरह जानता था कि ये कार्स कैलिफोर्निया से कभी टोरंटो नहीं आएंगी और अब उसे बस गाड़ियां चुराकर उन पर कैलिफोर्निया की कार्स का VIN number लगाना होगा और किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा क्योंकि इस VIN number की दूसरी कार पूरे कनाडा में नहीं मिलेगी। बिल अपने दोस्त को पैसे इतने अच्छे दे रहा था कि वो फ़ौरन इस काम के लिए राज़ी हो जाता है और अपने साथ कई और लोगों को भी शामिल कर लेता है जो दूसरी पार्किंग लॉट में काम करते थे। बिल के इस आइडिया की वजह से अब उसे बिना मेहनत किए क्लीन VIN numbers बहुत आसानी से मिलने लगे, जिसकी वजह से उसका चोरी का ऑपरेशन बहुत तेज़ी से फलने फूलने लगा और कस्टमर से लेकर RTO तक इस बात से बेखबर थे क्योंकि इन VIN numbers की गाड़ियां कनाडा से बहुत दूर अमेरिका के शहरों में चल रही थीं। अब बिल के पास दो टीमें थीं, एक टीम जो बिल के लिए VIN numbers का इंतज़ाम कर रही थी और दूसरी टीम जिसमें LRG अपने कुछ बंदों के साथ मिलकर इन गाड़ियों को चुरा रहा था। उन लोगों ने अपने इस पूरे ऑपरेशन को इतना ऑर्गेनाइज कर लिया था कि LRG बाकायदा बंदे हायर करके उन्हें गाड़ियां चुराने की ट्रेनिंग देने लगा और साथ ही साथ वो उन पर नज़र भी रखने लगा कि वो चोरियों को सही ढंग से अंजाम दे रहे हैं या नहीं। इन ट्रेनिंग सेशन में LRG उन बंदों को गाड़ियों के एडवांस सिक्योरिटी सिस्टम को हैक करना, गाड़ियों के लॉक्स खोलना और साथ ही साथ उन्हें POLICE से कैसे बचना है, इन सभी चीज़ों की ट्रेनिंग देता। चूँकि बिल के पास अब लगभग 15 VIN numbers आ चुके थे, इसीलिए वो फैसला करता है कि वो इस बार टोरंटो के पियर्सन एयरपोर्ट को टारगेट करेगा। ये एयरपोर्ट उनके लिए किसी सोने की खान से कम नहीं था क्योंकि ज़्यादातर ट्रैवल करने वाले पैसेंजर अपनी महंगी गाड़ियां इसी एयरपोर्ट की पार्किंग में खड़े करके चले जाते थे और वो कई दिनों तक वहीं खड़ी रहती थी। इसी बात का फ़ायदा उठाकर LRG और उसकी टीम ने महज 3 दिनों के अंदर लगभग 15 गाड़ियां उस पार्किंग लॉट से चुरा ली। इस चोरी के बाद बिल ने इन सभी गाड़ियों को कुछ दिनों के लिए अलग अलग पार्किंग लॉट्स में पार्क करवा दिया ताकि POLICE अगर गाड़ियों को ढूंढना शुरू करे भी तो उन तक ना पहुंच सके, और फिर एक एक करके सभी गाड़ियों की पहचान बदली और उन्हें बेच दिया। बिल का ये पूरा ऑपरेशन उस वक्त अपने पीक पर था और वो महज एक हफ्ते के अंदर 6 गाड़ियां बेच रहा था, जिसमें होने वाला प्रॉफिट था लगभग 2.5 लाख डॉलर। बिल इतना शातिर और चालाक था और अपने इस काम में इतना माहिर हो चुका था कि कुछ महीनों बाद उसने उन्हीं कस्टमर्स की गाड़ियां चुरानी शुरू कर दी जिन्हें उसने गाड़ियां बेची थीं, और साथ ही साथ उसने कार डीलरशिप में काम करने वाले कुछ लोगों को मोटी रिश्वत खिलाकर अपनी तरफ कर लिया ताकि वो लोग उसे गाड़ियों की चाबी बना कर दें और उन्हें सीधा कार शोरूम से चुरा सके। बिल के लिए अब गाड़ियां चुराना और भी आसान हो गया और जो तरीका वो इन गाड़ियों की पहचान बदलने के लिए इस्तेमाल कर रहा था वो न कभी लोगों ने देखा और न कभी सुना, और यही वजह थी कि अंडरवर्ल्ड की दुनिया में वो एक जाना माना नाम बन गया और लोग उसकी चालाकी और कामयाबी की वजह से उसकी बहुत इज्जत करने लगे।
बिल को इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि ये शोहरत उसके लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत बन जाएगी और वो POLICE की नज़रों में आ जाएगा। POLICE का एक खबरी जो अंडरवर्ल्ड और उसके लोगों पर नज़र रख रहा था, वो POLICE को बताता है कि बिल धलीवाल नाम का एक आदमी आजकल बहुत चर्चा में है और उसने चोरी की गाड़ियां बेचकर बहुत कम वक्त में बहुत अच्छे पैसे कमाए हैं। ये सुनते ही POLICE के कान खड़े हो जाते हैं और वो बिल पर नज़र रखना शुरू कर देती है। और महज कुछ ही दिनों बाद मई सन 1999 में POLICE एक चोरी की कार रखने के जुर्म में उसे 6 महीने के लिए जेल भेज देती है। POLICE अभी इस बात से बिल्कुल बेखबर थी कि कनाडा के car robbery रैकेट का मास्टरमाइंड बिल धालीवाल ही है। हालांकि जेल की सज़ा भी बिल को अपने चोरी के ऑपरेशन को अंजाम देने से नहीं रोक पाई। अब वो जेल में बैठकर ही अपने पूरे चोरी के ऑपरेशन को चलाने लगा, जिसमें उसकी मदद उसकी बीवी कर रही थी। अपनी सज़ा पूरी करने के बाद बिल जेल से बाहर आ चुका था और फिर उसने अपने इस पूरे ऑपरेशन को POLICE की नज़रों से बचाकर कई सालों तक अंजाम दिया। लगातार हो रही कार चोरियों ने POLICE की नींद उड़ा रखी थी और तब उन्हें पता चलता है कि इस पूरे ऑपरेशन का मास्टरमाइंड बिल धालीवाल ही है, मगर उसके खिलाफ कोई पुख्ता सबूत ना होने की वजह से उसे गिरफ्तार नहीं कर पा रहे थे। POLICE ये चाहती थी कि वो बिल के पूरे ऑपरेशन के बारे में पता लगाए कि कैसे वो चोरी से लेकर गाड़ी बेचने तक का काम करता है और उसे रंगे हाथों पकड़े, और इसके लिए POLICE एक जाल बिछाती है। POLICE का प्लान था कि वो एक अंडरकवर एजेंट को बिल के गैंग में शामिल करेंगे, मगर इसके लिए उन्हें एक ऐसे शख्स की ज़रूरत थी जो बिल के ही गैंग का मेंबर हो और उनके साथ कोऑपरेट करे। मगर सवाल ये था कि बिल के गैंग का कोई भी मेंबर ऐसा करने के लिए राज़ी क्यों होगा। हालांकि POLICE को वो शख्स ढूंढने में कई मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था, क्योंकि बिल के पूरे गैंग में हर शख्स बहुत वफादार था और कोई भी उसे धोखा देने के लिए तैयार नहीं था। मगर जून सन 1999 में वो मौका POLICE के हाथ लग जाता है। बिल के गैंग का एक मेंबर कार चोरी को अंजाम दे ही रहा था कि तभी POLICE उसे गिरफ्तार कर लेती है और तब POLICE अपना पैतरा आजमाते हुए उसके सामने एक डील रखती है। POLICE उससे कहती है कि अगर वो जेल की सज़ा से बचना चाहता है तो वो उनके एक अंडरकवर एजेंट को बिल के गैंग में शामिल कराने में उनकी मदद करे। चूँकि वो गैंग मेंबर जेल नहीं जाना चाहता था, इसलिए वो फ़ौरन इस डील के लिए राज़ी हो जाता है। अपने प्लान के तहत POLICE एक कैली नाम के POLICE ऑफिसर को अंडरकवर एजेंट बनाकर उस गैंग मेंबर के साथ भेजती है, जिसे वो गैंग मेंबर बिल से ये कहकर मिलवाता है कि इसका नाम फ्रेडी है और ये एक बहुत मंझा हुआ चोर है और हमारे साथ काम करना चाहता है। उनके बीच होने वाली हर बातचीत को POLICE सुन पा रही थी, क्योंकि कैली ने अपनी बॉडी पर माइक्रोफोन लगा रखा था, जिससे POLICE को उनकी पल पल की खबर मिल रही थी। चूँकि कैली को बिल का भरोसा जीतना था और उसे ये यकीन दिलाना था कि वो एक मंझा हुआ चोर है, इसलिए वो कई महीनों तक बिल और उसकी गैंग के साथ मिलकर चोरियों को अंजाम देने लगा, जिसकी वजह से बिल अब उस पर आंख बंद करके भरोसा करने लगा। मगर एक रोज़ कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से कैली एक्सपोज होते होते बच गया। एक रोज़ कैली एलआरजी के गैंग के साथ चोरी करके जैसे ही गैराज वापस लौटा, वहाँ बिल के साथ एक चोर बैठा था और वो दोनों बातें कर रहे थे। वो चोर जैसे ही कैली को देखता है वो उसे फ़ौरन पहचान लेता है, क्योंकि कैली उसे पहले एक चोरी के जुर्म में गिरफ्तार कर चुका था। वो चोर बिल को बताता है कि कैली एक POLICE वाला है और यहाँ अंडरकवर एजेंट की तरह काम कर रहा है, मगर बिल उसकी बात को नज़रअंदाज कर देता है क्योंकि कैली उनके साथ पिछले 3 महीनों से काम कर रहा था और कई चोरियों को अंजाम दे चुका था।
हालांकि बिल ने उस चोर की बात को खारिज करते हुए नज़रअंदाज तो कर दिया था, मगर कैली को अब हर वक्त ये डर सताने लगा कि बिल को कहीं ये शक ना हो जाए कि POLICE उसका पीछा कर रही है और वो शहर छोड़कर भाग जाए। कैली को उस चोर से हर वक्त ये खतरा महसूस होने लगा कि कहीं वो उसके खिलाफ कोई पुख्ता सबूत बिल को लाकर ना दे दे। मगर इन सब के बावजूद भी कैली बिल का भरोसा जीतने में कामयाब हो गया और बिल और उसकी गैंग ये बात मानने को तैयार ही नहीं थे कि कैली एक POLICE ऑफिसर हो सकता है। हालांकि POLICE डिपार्टमेंट को ये लगने लगा कि अब कैली की जान को खतरा हो सकता है, इसीलिए वो फैसला करते हैं कि वो जल्द से जल्द इस पूरे ऑपरेशन को पकड़ लेंगे, मगर इसके लिए वो बिल के पूरे गैंग को रंगे हाथों पकड़ना चाहते थे। POLICE डिपार्टमेंट में ये तय होता है कि वो एक स्टिंग ऑपरेशन करेंगे ताकि कैली की पहचान भी सामने ना आए और वो लोग बिल और उसके गैंग को आसानी से पकड़ सकें। कैली POLICE डिपार्टमेंट के दो ऑफिसर और बिल के बीच एक मीटिंग फिक्स करवाता है। वो बिल से कहता है कि उसके पास एक पार्टी है जो BMW और टोयोटा की एक एक कार खरीदना चाहते हैं और उसके लिए वो बिल से मिलना चाहते हैं। इस मीटिंग के लिए बिल और कैली एक साथ जाते हैं और POLICE ऑफिसर को जैसे ही पुख्ता सबूत मिलता है वो बिल और कैली को एक साथ गिरफ्तार कर लेते हैं। कैली को उन्होंने इसलिए गिरफ्तार किया ताकि बिल को ये किसी भी तरह पता न चले कि कैली उनके साथ मिला हुआ है। POLICE को बिल के गराज से फर्जी documents, number plates, master keys और कई ऐसा सामान बरामद हुआ जिसकी बिना पर POLICE ने उसे गिरफ्तार कर लिया। POLICE अब भी बिल से और ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन निकालना चाहती थी और इसके लिए उन्होंने एक शातिर चाल चली। POLICE बिल के बराबर वाले सेल में कैली को बंद कर देती है। उनका यह मानना था कि बिल कैली से आगे के प्लान के बारे में ज़रूर डिस्कस करेगा और हुआ भी बिल्कुल वैसा ही। बिल अभी भी इस बात से बिल्कुल बेखबर था कि कैली POLICE का ही आदमी है और एक अंडरकवर एजेंट है और इसीलिए कैली को आगे का प्लान समझाते हुए वो उससे कहता है कि वो POLICE की हर बात से इनकार कर दे और POLICE से ये कहे कि वो इस चोरी के बारे में कुछ नहीं जानता। बिल चाहता था कि कैली भी वही बयान दे जो बयान वो देने वाला है और तब रिकॉर्डेड POLICE इंटेरोगेशन के दौरान कुछ ऐसा हुआ जिसे देख बिल हक्का बक्का रह गया। POLICE अभी बिल से सवाल जवाब कर ही रही थी कि तभी इंटेरोगेशन रूम में कैली दाखिल होता है और इस बार वो बिल का साथी नहीं बल्कि POLICE ऑफिसर बनकर अंदर दाखिल हुआ था। कैली ने अपना यूनिफॉर्म पहन रखा था और उसके साथ दो और ऑफिसर्स थे जिन्हें देख बिल के पैरों तले ज़मीन सरक गई। अंदर आने के बाद कैली अपना बयान दर्ज कराते हुए POLICE ऑफिसर्स को हर उस चोरी के बारे में बताता है जिसे बिल ने अंजाम दिया था और साथ ही साथ ये भी बताता है कि कैसे बिल ने इन गाड़ियों की पहचान बदलकर उन्हें बेचा, कौन कौन सी चोरी की गाड़ी कहाँ खड़ी है और बिल के आगे के प्लान्स क्या क्या हैं। चूँकि कैली ने बिल को पूरी तरह एक्सपोज करके रख दिया था, इसीलिए बिल अब ये बहुत अच्छी तरह समझ चुका था कि अब उसका खेल पूरी तरह ख़त्म हो चुका है। माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हुई बातचीत और कैली के बयान की बिना पर POLICE इस केस को क्लोज करते हुए बिल को गिरफ्तार कर जेल भेज देती है। ट्रायल के दौरान बिल पर ऑर्गेनाइज क्रिमिनल गैंग चलाने का मुकदमा दर्ज किया जाता है। बिल के साथ साथ उसकी बीवी और उसके 3 साथियों को भी गिरफ्तार कर उन पर car robbery गैंग चलाने का मुकदमा दर्ज किया जाता है और साथ ही साथ उनके गैराज भी सील कर दिया जाता है जहां वो लोग इन चोरी हुई गाड़ियों की पहचान बदलते थे।
पूछताछ के दौरान बिल का सबसे खास आदमी एलआरजी अपनी सारी चोरियों को कबूल कर लेता है, जिसके बाद उसे 7 साल की सज़ा सुनाई जाती है और इसी कबूलनामे की बिना पर बिल को 10 साल की सज़ा सुनाई जाती है। हालांकि अपनी सज़ा के 10 साल काटने के बाद बिल ने फिर से वही गलत रास्ता चुना और एक लग्जरी कार चुराने के जुर्म में उसे दोबारा 6 महीने की सज़ा सुनाई गई। चूँकि बिल ने अपनी चोरी के ऑपरेशन को 15 सालों तक चलाया, जिसकी वजह से कई लोगों का मानना था कि बिल ये बिना POLICE की मदद के नहीं कर सकता था और इन सभी चोरियों को अंजाम देने में POLICE ने उसका साथ दिया। दूसरी थ्योरी ये थी कि बिल इस पूरे ऑपरेशन में बस एक छोटा सा प्यादा था, जबकि ये पूरा ऑपरेशन बहुत बड़े और पावरफुल लोग चला रहे थे जिनकी पहचान आज भी सामने नहीं आई। कोर्ट ने इन सभी थ्योरीज को खारिज करते हुए सबको अपनी अपनी सज़ा सुनाई, जिसे पूरी करने के बाद सब जेल से रिहा हो गए। ये थी कहानी उस शातिर चोर की जिसने कनाडा के इतिहास की सबसे हैरत अंगेज़ और सबसे महंगी कार चोरियों को अंजाम दिया, और वो भी POLICE की नाक के नीचे, जिसे POLICE 15 सालों तक नहीं पकड़ पाई। आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।